दुखा एलो, दुखा एलो, मोन लागे दारे, भुकेर भीतोर धेंकोरा कोरवाती बाजीरे, दुखा एलो, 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 रंगी लाँ तारा, रंग देल, जुए ताई वात रे सोगारा थारा एलो एलो दुका चविला थारा एलो एलो दुका रंगिला औरा एलो एलो दुका पढ़े जूरे इसानी दार तुले देखना मैं नवराद्टरी स्पेशल इसा लुप करूँगी कि सम मेरे उपर इतरा आके गिरेंगे मेरी उपर, सब मेरी उपर इतरा के गिरने, क्योंकि मैं दुब़ा पूझा ऐसा मेकअप करूँगे आइ ratios था करना को सब्सक्राइब कर दो पेस्सलीर किया आप ही सोच हो कि नवरात्री असब मेकप कैसे करे, तो लिएक लो तो पहले मैंने अपनी स्किन को प्रेप कर लिया है अभी मैं प्राइमर लगांगी तो प्राइमर को ब्लेंड करने के बाद लगा लो foundation तो foundation को पहले मैं dot dot करके पूरे face में apply कर लूँगे और फिर beauty blender की मद़ से अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी foundation blend करनी के बाद मैं लगाऊँगी conce neat तो पहले मैं अपने eyes और nose पे cheeks और forehead पे थोड़ा सा लगा लूँगे और फिर अच्छे से blend कर लूँगी अब मैं फेस पे लूज पाउडर लगाऊंगी ताकि मेरा जो ये बेस है पूरा दिन अच्छे से सेट रहे तो फिर मैं अपने पूरे फेस में पाउडर अप्लाई कर लूँगी जितना टाइम हमारा मेकप बेक होता है तब तक मैं अपने आइवरोज को फिल कर लूँगी तो अपने आइवरोज फिल कुछी सेकेंड में हो जाते तो लो हो गया तो अब मैं सीधा चली जाओंगी मेरी आई मेकप पे तो फ्लफी ब्रश लेकर पिंक शेड को लेकर ऐसे ग्रीज लाइन पर ऐसे प्लेन कर लूँगी फिर फ्लैट ब्रश के मदद से ये डार्क ग्रीन श भणा कर लूँगी और जैसे हमने आई की उपर किया है वैसे है की वट लाइन से थोड़ा नीचे वैसे अप्लाइक कर लूँगी ताकि आई लूक उभर के आए अब एक पतले से ब्रश मेंhl सिर्भर कैंट कर लेकर क्रीज लाइन पर ऐसा एक लाइन ड्राइक कर लूंगी ताकि ये cut crease वाला look आए. जितना अभी shadows लगा लो, liner के भी ना eye look complete ही नहीं होता. तो मैं liner अप्लाई कर लूँगी. Liner को waterline में भी थोड़ा सा अप्लाई कर लूँगी. और last में थोड़ा सा mascara भी अप्लाई कर लूँगी. जितना अप्लाई कर लूँगी. हो गया हमारा नवरात्री special makeup अपना final look दिखा देते हैं. तो मैं कर रही हूँ दुरगापुजा special makeup look. तो इसके लिए पहले मैं लगा लूँगी primer. So after primer, अब हम लगाएंगे color character. Face के जहाँ जहाँ पे black spot है, वहाँ पे इस ऐसे apply कर तो. पर ज्यादा मत लगाना हाँ, क्योंकि ज्यादा लगाने से हमारा base भी ready हो सकता है. अब एक damp blender लेके इसे blend कर लो. Next में foundation लेके अच्छे से face और neck area में apply कर लो. And blender के मदद से blend कर लो. Foundation को अच्छे से blend करने के बाद next हम लगाएंगे concealer. And concealer को अपने under eye और मतलब T-zone में अच्छे से लगाने के बाद एक damp blender के मदद से again blend कर लो. अब face को thin मनाने के लिए next हम करेंगे cream contouring. तो इसके लिए पहले एक इस तरीके का brush लेके कान के पास ऐसे गालों पे एक triangle shape draw कर लो. Then jawline पे लंबा line draw कर लो. अब सेम तरीके से इस side पे भी कर लो. और थोड़ा सा forehead पे और lips के नीचे भी कर लो. And then अच्छे से blend कर लो. अब हम again concealer लेगे contour को नीचे से थोड़ा सा cut कर लेंगे. और अच्छे से blend कर लेंगे. अब next में base को set करने के लिए हम ले लेंगे loose powder और ऐसे under eye पे और contour की नीचे की part पे और ऐसे full base को powder से set कर देंगे. और last में थोड़ा से extra powder हम under eye पे लगा के रखेंगे. अब एक इस तरीके का brush लेके थोड़ा से brown color पिक कर लेंगे और जहाँ जहाँ पे cream contour किये हैं वहाँ पे powder contour कर देंगे. देन nose contouring के लिए एक इस तरीके का brush लेके nose के दोनों साइट से ऐसा straight line draw कर लो. देन brush की मदद से line को अच्छे से blend कर दो. Next में गालो को गुलाबी बनाने के लिए ले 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 एक इस तरीके का brush और एक blush का palette. अब blush को ऐसे गालो के high point पे अच्छे से लगा लो. So base पूरा complete हो गया, अब हम इसको fixed करने के लिए लगा लेंगे fixer. देन एक इस तरीके का angular brush लेके pick कर लेंगे brown और black shade and eyebrow draw करना start कर देंगे. अब सेम तरीकी से इस side का eyebrow के तरह दूसरे side का eyebrow को भी complete कर लेंगे और उसके बाद एक इस तरीके का fluffy brush लेके उसमें orange color pick कर लेंगे और outer corner में blend करना start करेंगे. नेक्स्ट हम pick करेंगे red और violet shade और उसे भी outer corner में ऐसे blend करेंगे. नेक्स्ट हम एक इस तरीके का flat brush लेके concealer के मज़द से crease को cut कर लेंगे. यहाँ पे हम हफ से थोरा सा ज़ादा ही cut कर रहे हैं. देन एगें violet color को pick करके cut crease का outer corner पे ऐसे blend करना start करेंगे. देन ऐसा एक flat brush लेके उसमें ऐसा एक silver shimmer color को pick करेंगे और ऐसे eyeball के उपर dab dab करके लगा देंगे. देन इनर corner में इस तरीके का एक nude shade लेके लगा देंगे. लास्ट में इस तरीके का एक golden glitter लेकर silver shimmer के उपर ऐसे थोरा थोरा करके लगा देंगे. इससे ना eye look और ज्यादा gorgeous दिखेगा. Next eyeliner से हम एक इस तरीके का लंबा wing liner draw कर लेंगे. And same तरीके से नीचे भी एक इस तरीके का wing draw करना है. काजल लगा के ऐसा eyeshadow के मदद से lower waterline को smoke out कर दो. Then आखों को बड़ा दिखाने के लिए हम brush के पीछे तोरा सा concealer लगा लेंगे और उसे ऐसे lower waterline में apply कर लेंगे. And then again eyeshadow से तोरा सा smoke out कर लेंगे. So अब इस eye के तरह चिटके से हम दूसरे eye को भी complete कर लेंगे. So last में mascara and then lash लगाने के बाद देखो. Eye look तो complete हो गया. अब हम blush को थोरा सा touch up करने के बाद लगा लेंगे highlighter. And last में lipstick लगाने के बाद और एक बार fixer लगा लो. और देखो मेरा make-up तो पुरा complete है. अब थोरा सा सजने सवरने के बाद आप लोग ही बताओ कैसे दिख रही हूँ मैं? So guys video कैसा लगा? बताओ. और यह जो दो लोग है यह आप नवरात के या फिर दुड़ा पुजा दोनों में ही try कर सकते हो. और उससे पहले जलने से वीडियो को like कर दो, share कर दो, comment कर दो और चानल को subscribe कर दो. And last में happy नवरात और happy दुड़ा पुजा.